Okay, good morning everyone. कल की क्लास में हम लोगों ने अपने कंपनी क्या होती है उसकी डेफिनेशन देख ली थी। हमने जनरल डेफिनेशन भी देख ली थी कि नॉर्मल बेसिक डेफिनेशन क्या होती है कंपनी की। इसके अलावा हमने सेक्शन क्लू क्लॉज 20 के अकॉर्डिंग जो कंपनीज एक्ट का है उसके अकॉर्डिंग भी हमने डेफिनेशन ऑफ कंपनी देख ली थी as per companies act basically, ठीक है। सो, ये हमने कंप्लीट कर लिया कि कंपनी क्या होती है। सो कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग अगर हम लोग एक बार रिवाइज करें, so company means a company. Companies act क्या बोलता था? कंपनी क्या है? कंपनी एक कंपनी ही है, ठीक है, जो कि इनकॉर्पोरेट हुई है under this act. This act मतलब कंपनीज एक्ट 2013 या फिर under any previous company law. ये हमने बात की थी ना कि कंपनीज एक्ट 2013 से पहले भी बहुत सारी कंपनीज एक्ट रह चुकी है। सो, अगर आपकी कंपनी इस एक्ट में बनी है तब भी वो कंपनी है, और अगर आपकी कंपनी कोई प्रीवियस कंपनीज एक्ट में बनी है तब भी वो कंपनी मानी जाएगी, ठीक है। सो, इस केस में हम यहाँ पे अब ये देखने वाले हैं कि कंपनी जो है उसके फीचर्स क्या-क्या होते हैं। अच्छा, हमने एक दो चीज़ें कल बात की थी वैसे कंपनी के बारे में कि जो कंपनी होती है वो कंपनी क्या होती है, फर्स्ट सेपरेट लीगल एंटिटी, और कंपनी क्या होती है, आर्टिफिशियल पर्सन। क्या बोला? कंपनी क्या होती है, separate legal entity, and then company क्या होती है, आर्टिफिशियल पर्सन। अब कंपनी सेपरेट लीगल एंटिटी है, इसका क्या मतलब होता है कि कंपनी अपने मेंबर्स से अलग है। कंपनी के जो मेंबर्स होंगे उनको अलग मानना है और कंपनी को एकदम अलग मानना है। तो कंपनी सेपरेट मानी जाएगी जो लोग कंपनी को बना रहे हैं उससे, ठीक है। तो वो अलग-अलग लोग हैं। अब क्योंकि कंपनी एक अलग पर्सन है, हमने बात किया कंपनी को बनाने वाले पर्सन्स अलग है, कंपनी अलग मानी जाएगी। अब जो बनाने वाले पर्सन्स है वो तो नेचुरल पर्सन्स हो सकते हैं ना, करेक्ट, लेकिन कंपनी जो है वो नेचुरल पर्सन नहीं है। कंपनी एक कैसी पर्सन है, आर्टिफिशियल पर्सन है, which is created by law. अगर हम बात करें नेचुरल पर्सन की, तो नेचुरल पर्सन कैसे क्रिएट होते हैं? By birth. Natural person कैसे होते हैं? By birth. But क्योंकि कंपनी कौन सी पर्सन है, कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, इसीलिए क्या कंपनी बाय बर्थ क्रिएट हो सकती है? पॉसिबल नहीं है। सो कंपनी कैसे क्रिएट होती है? कंपनी क्रिएट होगी बाय लॉ, ठीक है। लॉ का प्रोसेस है, उसको हमें फॉलो करना होता है और उसके थ्रू कंपनी बनती है।
वैसे तो अपना आगे एक चैप्टर आएगा फॉर्मेशन में हम सब कुछ देखेंगे, लेकिन ठीक है, हमें एक बार बिगनिंग में भी पता होना चाहिए कि क्या प्रोसेस रहता है कंपनी के फॉर्मेशन का, क्योंकि उससे हमें हेल्प होगी सारे के सारे जो फीचर्स हम पढ़ेंगे अभी कैरेक्टरिस्टिक्स उसको पढ़ने में। सो इसीलिए एक बार हम स्टार्टिंग में ही देख लेते हैं फॉर्मेशन कैसे होगा। देखो, सबसे पहले जो लोग कंपनी को बनाना चाहते हैं, मतलब हम कह सकते हैं जो पर्सन ओनर्स होंगे कंपनी के, जो कंपनी को बनाना चाहते हैं, या हम कह सकते हैं जो लोग कंपनी में अपना पैसा लगाएंगे, ठीक है। तो जो कंपनी का मतलब आइडिया जिनके दिमाग में आ रहा है, प्रमोटर्स भी बोलते हैं उनको, ठीक है। अभी हम बेसिक उनको ओनर्स लिख रहे हैं। तो ये जो लोग हैं, जैसे मान लो यहाँ पे तीन लोग हैं, ठीक है, ए बी एंड सी, ये तीन लोग हैं और ये तीनों लोग मिलकर एक कंपनी बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो अब एक बात बताओ, क्या ये तीनों ने मिलकर एक बिल्डिंग खरीद ली और बिल्डिंग के ऊपर लिख दिया एबीसी लिमिटेड, तो क्या ये बिल्डिंग कंपनी बन गई क्या? ऑब्वियसली नहीं बनेगी, कल ही हमने बात की है। ये बिल्डिंग तो एक असेट है ना आपके लिए। सो एक बिल्डिंग खरीद के आप उसके ऊपर कंपनी का एक नाम लिख दोगे तो उससे कंपनी थोड़ी बन जाएगी। कंपनी ऐसे नहीं बनती है। कंपनी को क्रिएट कौन करती है? लॉ। और वो कैसे होगा, उसके लिए हमें एप्लीकेशन लगानी होती है, ठीक है। सो ये प्रोसेस से कंपनी नहीं बनेगी कि हमने एक बिल्डिंग खरीद ली और एक बिल्डिंग खरीद के हम बोल रहे हैं कंपनी बन गई, ऐसा नहीं होता। तो हमें क्या करना होता है, देखो कंपनी बनाने के लिए जो भी लोग होते हैं उनको क्या करना होगा, उनको एक एप्लीकेशन फाइल करनी होगी। उनको क्या करना होगा, एप्लीकेशन फाइल करनी होगी। पहले तो ये जो प्रोसेस था ये फिजिकली होता था कि आपको फिजिकली एप्लीकेशन फाइल करनी है, आजकल सब कुछ ऑनलाइन कर दिया है, ठीक है। सो हमें जो ये एप्लीकेशन फाइल करनी है वो कहाँ पर फाइल करनी है, देखो कंपनीज एक्ट जो है ना, कंपनीज एक्ट एक सेंट्रल एक्ट है। देखो एक होती है सेंट्रल एक्ट, एक होती है स्टेट एक्ट। सेंट्रल एक्ट का मतलब है वो एक्ट पूरी की पूरी कंट्री पे एप्लीकेबल हो रही है, पूरी इंडिया पे एप्लीकेबल हो रही है। आप चाहे कंपनी बनाओ जयपुर में, आप चाहे कंपनी बनाओ मुंबई में, चाहे दिल्ली में, चाहे तमिलनाडु में, कहीं पर भी बनाओ, क्या हर स्टेट की अलग अलग कंपनीज एक्ट मानोगे क्या? ऑब्वियसली नहीं। हर स्टेट की एक ही कंपनीज एक्ट होती है, सॉरी पूरी कंट्री की एक ही कंपनीज एक्ट होती है, वो ही आपको माननी होती है। सो वो एक सेंट्रल एक्ट है। वेरा स्टेट एक्ट क्या होती है? स्टेट एक्ट होती है जो पर्टिकुलर स्टेट के ऊपर लग रही है, मतलब स्टेट टू स्टेट वेरी करेगी, हर स्टेट के लिए सेम एक्ट नहीं है, स्टेट के अकॉर्डिंग हमने एक्ट बनाई है। बट कंपनीज एक्ट कौन सी एक्ट है? सेंट्रल एक्ट। सेंट्रल एक्ट है तो उसको गवर्न करने के लिए अपने पास गवर्नमेंट भी कौन सी होगी? सेंट्रल गवर्नमेंट। तो कंपनीज एक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में ही आती है। अब सेंट्रल गवर्नमेंट की क्या है, अलग अलग मिनिस्ट्रीज है अलग अलग चीजों को हैंडल करने के लिए। तो ये जो पूरा कॉर्पोरेट को हैंडल करने के लिए मिनिस्ट्री है वो मिनिस्ट्री है एमसीए।
एमसीए क्या है? Ministry of corporate affairs. MCA क्या है? Ministry of corporate affairs, correct. तो ये पूरी मिनिस्ट्री बनाई हुई है। हम जो भी काम करते हैं ऑनलाइन, हम जो भी एप्लीकेशन वगैरह लगाते हैं वो हमें एमसीए की वेबसाइट पे जाके ही लगानी होती है, ठीक है। इसमें भी अलग-अलग अथॉरिटीज आती हैं इसके अंडर में। तो पर एक कंपनी जो होती है वो डायरेक्टली जिससे डील करती है वो किससे डील करती है? कंपनी आरओसी से डील करती है। आरओसी का नाम हमने पढ़ा हुआ है इंटर में भी, क्या है आरओसी? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। क्या है आरओसी? Registrar of companies. तो जो कंपनी है वो डायरेक्टली किससे डील करेगी? आरओसी। मतलब पूरा कंपनी का जो मैटर है वो कौन डील करता है? आरओसी डील करता है, ठीक है। हर स्टेट का अलग-अलग आरओसी है, कहीं कहीं पर एक स्टेट में दो आरओसी भी हैं, वो भी हमने बात की है, वो हम आगे जाके देख लेंगे, ठीक है। सो मेनली हमें जिसके साथ डील करना रहता है वो आरओसी रहता है। कहीं कहीं पर आरडी आएगा, आरओसी के ऊपर हेड होता है आरडी। आरडी क्या होता है? Regional director. I hope आपको ये सारे वर्ड्स रिकॉल हो रहे होंगे, बिकॉज कोई भी वर्ड मैंने अभी तक जो भी बोला है वो कोई नया वर्ड नहीं है कि जो आपने पहली बार सुना। ये सब चीज़ें हम लोग इंटर में पढ़ चुके हैं और हम उसी को रिवाइज कर रहे हैं वापस से, ठीक है। सो बेसिकली क्या बोला, आप यहाँ पे एप्लीकेशन, ऑनलाइन एप्लीकेशन फाइल कर दो, कहाँ पे? एमसीए की वेबसाइट पे। साथ में कुछ कुछ डॉक्यूमेंट्स जाएंगे, ठीक है। अब डॉक्यूमेंट्स क्या क्या जाएंगे वो हम पढ़ लेंगे बाद में। अभी के लिए आप एप्लीकेशन लगा दो कंपनी को इनकॉर्पोरेट करने के लिए, आप एप्लीकेशन लगा दो। अच्छा, एप्लीकेशन कौन सी है, कौन सा फॉर्म जाएगा, किसी को याद है अगर तो वो कमेंट करे। क्या ऑडियो में क्या प्रॉब्लम आ रहा है? इको हो रही है साउंड। चलो देखो, तो हम लोग क्या बात कर रहे थे कि जो लोग एप्लीकेशन लगाएंगे वो लोग एप्लीकेशन कहाँ लगाएंगे? ऑनलाइन लगाएंगे। अच्छा, मैं आपसे ये पूछ रही थी कि किसी को याद है हमने पढ़ा हुआ है कौन सा फॉर्म हम लोग लगाते हैं जब हमें एक कंपनी को इनकॉर्पोरेट करना होता है? रिप्लाई करो। ये जो एप्लीकेशन जाएगी ये किस फॉर्म में जाएगी? फॉर्म का नाम अगर याद है आपको तो आप बताओ। एनीवन?
करेक्ट। फॉर्म है स्पाइस प्लस। कौन सा फॉर्म है? स्पाइस प्लस। स्पाइस प्लस क्या है? Simplified proforma for incorporating companies electronically. ठीक है, ये आपका इंटर में भी था, यहाँ पर भी अपना एक चैप्टर आएगा, वो हम आगे देखेंगे, तो अभी हम इतना इन डेप्थ नहीं देख रहे हैं। सो, इस तरीके से आप क्या करोगे, ये एप्लीकेशन फाइल करोगे विद डॉक्यूमेंट्स। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आरओसी सारे एप्लीकेशन और डॉक्यूमेंट्स को क्या करेगा, वेरीफाई करेगा। अगर सब कुछ ठीक है तो आरओसी आपको इशू कर देगा सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। क्या बोला? आरओसी आपको क्या इशू कर देगा? Certificate of incorporation. और सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन जो है, अगर आपको ये मिल गया, इसका मतलब हम क्या मान लेंगे, आपकी कंपनी क्या हो चुकी है, आपकी कंपनी इनकॉर्पोरेट हो चुकी है। सो ये एक हम कह सकते हैं कंक्लूसिव एविडेंस होता है। अगर आपके पास सीओआई है तो ये मान लिया जाएगा कि आपकी कंपनी को लॉ ने क्रिएट कर दिया। अभी हमने क्या पढ़ा, आर्टिफिशियल पर्सन कैसे क्रिएट होता है, क्रिएटेड बाय लॉ। तो इस प्रोसेस के थ्रू लॉस में हम क्रिएट कर सकते हैं। तो क्या बोला है यहाँ पे, आर्टिफिशियल पर्सन मतलब अपनी कंपनी यहाँ पे इस प्रोसेस के थ्रू क्या हो गई, क्रिएट हो गई। ठीक है, चलो तो ये अपना हमने एक शॉर्ट प्रोसेस यहाँ पे देख लिया। अब इसके बाद में हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं अपने कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंपनी। चलो अब तुम लोग हेडिंग बनाओ कॉपी में, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ कंपनी। अब कैरेक्टरिस्टिक्स कह लो या फीचर्स कह लो, कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स ऑफ अ कंपनी। अब इसको याद करने के लिए अपने पास ट्रिक है जो हमने पहले भी देख रखी है, स्लैब्स और TC, S L A double P double S T and C. क्या है अपने पास trick? S L A double P double S T and C. चलो अब देखो ये क्या है। सबसे पहले अगर हम बात करें एस की, तो एस क्या है? Separate legal entity. S क्या है? Separate legal entity. Next आते हैं हम लोग एल पे। एल है लिमिटेड लायबिलिटी। एल क्या है? Limited liability. नेक्स्ट है ए, आर्टिफिशियल पर्सन। ए है आर्टिफिशियल पर्सन। नेक्स्ट है पी, perpetual succession. Next P, separate property. इसके बाद में S, sue and be sued. Next S, separate management. T, transferability of shares. And last है अपना C, that is common seal. C है कॉमन सील। इसको एक बार आप नोट डाउन कर लो, देन अपन वन बाय वन सारे फीचर्स देखेंगे। अब तो वॉइस सही है ना, कोई इशू तो नहीं है?
ओके, चलो अब ये हमने सारे फीचर्स लिखे हैं, इस फीचर्स को याद करने की अपने पास ट्रिक है स्लैब्स और टीसी, ठीक है। तो कौन कौन से एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले देखो क्या है, एस। एस अभी हमने बात की थी सेपरेट लीगल एंटिटी, कंपनी अपने मेंबर्स से अपने ओनर से सेपरेट मानी जाएगी। कंपनी एक अलग पर्सन है और कंपनी के मेंबर्स एकदम अलग माने जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है एल। एल क्या है, लिमिटेड लायबिलिटी। जैसे कल हमने एग्जाम्पल लिया था सोल प्रोप्राइटरशिप का, पार्टनरशिप का, वहां पे आपको याद होगा डिसएडवांटेज यही थी कि वहां पे लायबिलिटी कैसी है आपकी, अनलिमिटेड लायबिलिटी। इसका मतलब अगर कभी आपकी लायबिलिटी जो है आप पेमेंट नहीं कर पा रहे हो, किससे, बिजनेस के असेट्स से, सो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता आपके बिजनेस के असेट्स कैसे हो, इनसफिशिएंट हो, हम आपके घर पे पहुंच जाएंगे और आपके पर्सनल असेट ले आएंगे। इसे हम क्या कहते हैं, अनलिमिटेड लायबिलिटी, जो कहाँ पे थी, सोल प्रोप्राइटरशिप में, पार्टनरशिप में। बट ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है कहाँ पे, कंपनी में। मेंबर जो है, अगर मान लो कंपनी के असेट्स कम भी पड़ जाते हैं तो क्या हम मेंबर के घर पे जाके उनके पर्सनल असेट लेकर आके पेमेंट करेंगे क्या लायबिलिटीज का? नहीं करेंगे, ठीक है। थर्ड क्या आता है, परपेचुअल सक्सेशन, ठीक है, आर्टिफिशियल पर्सन। इसके बाद में पी से क्या है, separate property, then S sue and be sued. Next S क्या है, separate management, transferability of shares and then है कॉमन सी, ठीक है। अब ये क्या है एक एक करके हम सारे यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप फर्स्ट वाले की हेडिंग बना दो। फर्स्ट है अपना सेपरेट लीगल एंटिटी, या फिर हम इसे और क्या बोल सकते हैं, corporate personality. Separate legal entity और corporate personality, separate legal entity और कॉर्पोरेट पर्सनालिटी, ठीक है। अब इसका मतलब क्या होता है, कंपनी और कंपनी के मेंबर्स सेम माने जाएंगे क्या, नहीं माने जाएंगे। So company is treated separate and distinct from its members Company has its own corporate personality. Company has its own corporate personality. और इसमें एक केस लॉ है that is Salomon versus Salomon and Company Limited. Salomon versus Salomon and Company Limited. Okay, अब देखो हमने क्या लिखा है, कंपनी क्या है, सेपरेट लीगल एंटिटी है। कंपनी को हम अलग मानते हैं किससे, कंपनी के मेंबर से। कंपनी की अपनी खुद की एक डिस्टिंक्ट पर्सनालिटी है, कंपनी अलग मानी जाएगी, सब चीजें कंपनी के खुद के नाम से होगी। हम ये नहीं बोल सकते मेंबर और कंपनी एकदम सेम है, ठीक है। इसके लिए अपने पास एक केस लॉ है, Salomon versus Salomon and company limited, ठीक है। ये केस लॉ से ये सामने आया था कि जो कंपनी है वो सेपरेट मानी जाती है और उसके क्या-क्या इम्प्लीकेशंस रहेंगे। देखो अब हम ये केस देखते हैं, जो आपका ये केस है, देखो इसमें क्या हुआ था, एक पर्सन था जिसका नाम था सैलमन, और ये जो सैलमन था, ये सैलमन क्या था, एक बूट मैन्युफैक्चरर था, मतलब शूज वगैरह ये बनाता था। तो ये क्या था, एक बूट मैन्युफैक्चरर। और ये जो बिजनेस कर रहा था, इसका बिजनेस कैसा था, sole proprietorship form of business था, ठीक है। अब ये सोल प्रोप्राइटरशिप में तो ये अकेला ही था। अब इसने क्या सोचा कि क्यों ना चलो हम अपना बिजनेस क्या कर ले, हम अपना बिजनेस एक्सपैंड कर लेते हैं, ठीक है। क्या ही जरूरत है कि इतने छोटे बिजनेस में काम करना। अच्छा, इसके अलावा अगर सोल प्रोप्राइटरशिप है तो आप अकेले ही ओनर हो, आप और ओनर्स को ऐड नहीं कर सकते और कैपिटल कैसे बढ़ाओगे। सो इसीलिए इसने क्या सोचा कि चलो मैं क्या काम कर लेता हूँ, मैं एक कंपनी बना लेता हूँ। तो उसने अब क्या सोचा, उसने कंपनी इनकॉर्पोरेट करने के बारे में सोचा और उसने इनकॉर्पोरेट कर ली एक कंपनी जिसका नाम रखा सैलमन एंड कंपनी लिमिटेड। क्या बोला उसने, क्या इनकॉर्पोरेट कर ली कंपनी जिसका नाम क्या रखा उसने, सैलमन एंड कंपनी लिमिटेड। ठीक है, अब देखो जो कंपनी बनाई ना इसने, इस कंपनी में ये खुद ही ओनर बन गया। ठीक है, क्योंकि खुद ने सारा पैसा लगा दिया तो खुद इस कंपनी का क्या है, ओनर है। अपने घर वालों को, वाइफ को, बच्चों को, बेटियों को, सबको क्या बना दिया इसने, डॉटर वगैरह जितने भी, सन्स वगैरह जितने भी, उनको डायरेक्टर्स बना दिया कंपनी का। मतलब जो पूरा मैनेजमेंट संभाल रहे हैं, डायरेक्टर बना दिया, खुद ही ओनर है। मतलब एक तरीके से सारे घर के लोग जो हैं वो इन्वॉल्व हैं ओनरशिप में भी एज वेल एज मैनेजमेंट में भी वो लोग क्या हैं, इन्वॉल्व है। ठीक है, सो खुद ही ओनर है और खुद के बच्चे हो गए, बेटियां बेटे हो गए और वाइफ हो गई, वो सब क्या हो गए यहाँ पे, डायरेक्टर्स हो गए। करेक्ट। अब देखो उसने क्या किया था, उसने क्या सोचा कि भाई मेरे पास ये जो बिजनेस है, कौन सा वाला, सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस, क्यों ना मैं ये सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस को सेल कर दूं, किसको, कंपनी को। देखो अब तुम बोलोगे ये कैसे पॉसिबल है। देखो सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस तो उसका खुद का है और कंपनी एक सेपरेट पर्सन है, है ना, तो वो अपने बिजनेस को किसको सेल करने वाला है, अभी कंपनी को सेल करने वाला है। मतलब वो इस वाले बिजनेस के सारे असेट्स कंपनी के नाम पे कर देगा और इस वाले बिजनेस के सारे लायबिलिटीज भी किसके नाम पे कर देगा, कंपनी। देखो एक तरीका क्या होता, मार्केट में बेचता, इस प्रोप्राइटरशिप बिजनेस के जो भी असेट्स होते हैं, स्टॉक पड़ा होता वो मार्केट में बेचता, फिर पैसे आते, फिर पैसे देता कंपनी को। इससे बेटर उसने क्या सोचा, पूरा का पूरा बिजनेस ही मैं किसको सेल कर देता हूँ, कंपनी को सेल कर देता हूँ। ठीक है, तो उसने यहाँ पे क्या किया, ये जो इसके पास में सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस है, ये इसने सेल कर दिया कंपनी को। ये जो बिजनेस था, ये बिजनेस इसने क्या किया, सेल कर दिया। किसको सेल कर दिया, ये बिजनेस इसने कंपनी को सेल कर दिया। ठीक है, अब कंपनी को सेल किया है तो क्योंकि हमें पता है कंपनी अलग होती है, कंपनी बिजनेस ले रही है तो पेमेंट भी करेगी, ऑब्वियस सी बात है। अब हम ये तो नहीं बोल सकते ना कि वो ही तो ओनर है। देखो कंपनी में वो ओनर होगा बट वो अलग है और कंपनी अलग है। अगर हम कंपनी को कुछ दे रहे हैं तो बदले में हमें कुछ पेमेंट भी रिसीव होगा। तो अब जो कंपनी है, कंपनी ने उसको पेमेंट करेगी ना उस बिजनेस के लिए, तो कंपनी उसको पेमेंट करेगी। ठीक है, अब देखो वो जो पेमेंट किया, वो जो पेमेंट है वो कैसे किया, पार्टली इन कैश। पेमेंट कैसे किया, partly in cash and partly in the form of secured debentures. Partly payment कैसे किया? कैश में, और रिमेनिंग पेमेंट किस तरीके से किया? In the form of secured debenture. ठीक है, जैसे क्या बोलना चाह रहा है यहाँ पे, मान लो कि जो सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस है वो कितने रुपए का है? हजार रुपए का है। एग्जाम्पल ले रहे हैं हम, है ना, कितने रुपए का है? हजार रुपए का है। हमने ये किसको बेचा? हमने ये बेचा कंपनी को। अब कंपनी पेमेंट करेगी ना उस बिजनेस को खरीदने के रिगार्डिंग, तो जो कंपनी पेमेंट करेगी यहाँ पे इसको, अब हजार रुपए का बिजनेस है तो हमने क्या बोला, पार्टली पेमेंट कैसे आ गया? कैश में, और पार्टली के कंपनी ने आपको क्या दे दिए? सिक्योर्ड डिबेंचर्स दे दिए। ठीक है, सो let's say हम मान लेते हैं 600 का तो क्या आ गया, कैश आ गया, और 400 का क्या दे दिए, डिबेंचर, मतलब 400 रुपए के डिबेंचर दे दिए कि अभी आप डिबेंचर रख लो, बाद में हम डिबेंचर को रिडीम करेंगे तो बदले में हम आपको क्या दे देंगे, फंडिंग, पैसा दे देंगे वापस से। ठीक है, सो अब एक बात बताओ यहाँ पे, क्या हम कह सकते हैं क्योंकि कंपनी ने जो सैलमन का बिजनेस खरीदा तो सैलमन को पेमेंट किया, कुछ तो कैश दे दिया, रिमेनिंग क्या दिए, सिक्योर डिबेंचर। अब एक बात बताओ, जो बंदा सिक्योर डिबेंचर खरीद रहा है कंपनी के, मतलब डिबेंचर खरीद रहा है कंपनी के, वो पर्सन कंपनी का क्या होगा? वो जो पर्सन है वो पर्सन कंपनी का क्या माना जाएगा? वो पर्सन कंपनी का क्रेडिटर माना जाएगा। वो जो पर्सन है वो पर्सन कंपनी का क्या माना जाएगा? क्रेडिटर माना जाएगा। देखो, अगर हम किसी कंपनी के शेयर्स खरीदते हैं तो हम कंपनी के शेयर्स खरीदते हैं तो हम कंपनी के क्या बनते हैं? ओनर, शेयर होल्डर। अगर हम कंपनी के डिबेंचर खरीदते हैं तो हम डिबेंचर होल्डर बनते हैं, बट डिबेंचर होल्डर ओनर थोड़ी होता है। डिबेंचर खरीदे मतलब आपने कंपनी को लोन दिया, जो हमने डिबेंचर खरीद के पैसा कंपनी को दिया वो पैसा कौन सा है? लोन का पैसा है ना। तो हमने क्या दिया? लोन दिया कंपनी को। तो अगर कोई बंदा कंपनी को लोन दे रहा है तो उस केस में वो बंदा क्या बनेगा कंपनी के लिए? क्रेडिटर। ठीक है, और यहाँ पे क्या बोला, नॉर्मल वाले डिबेंचर्स है क्या? नहीं, कौन से वाले डिबेंचर्स हैं? यहाँ पे डिबेंचर्स हैं सिक्योर्ड डिबेंचर। देखो, एक होता है सिक्योर्ड डिबेंचर, एक होते हैं अनसिक्योर्ड डिबेंचर। अगर हम बात करें सिक्योर्ड डिबेंचर, देखो अगर आप कोई लोन भी लेते हो तो लोन दो टाइप का हो सकता है, सिक्योर्ड लोन, अनसिक्योर्ड लोन। ठीक है, तो अब ये क्या होता है, तो अब सुनो, अगर हम बात करें सिक्योर्ड लोन की, अगर हम किसकी बात करें, सिक्योर्ड लोन की, जैसे मान लो एक कंपनी है ए लिमिटेड, उसने किसी बैंक से लोन लिया है दस करोड़ रुपए का, तो तुम्हें क्या लगता है बैंक आपको ऐसे ही लोन दे देगा? ऑब्वियसली बैंक आप पे क्यों ही ट्रस्ट करेगा? बैंक कंपनी को क्या बोलता है, भाई हमें कोई सिक्योरिटी दो, हमें कोई असेट दो जो कि कैसे आ, काम करे एज ए सिक्योरिटी। तो अब कंपनी अपना मान लो उसके पास कोई आ, मशीन है या कोई बिल्डिंग है, लेट्स से कोई बिल्डिंग है जिसकी वैल्यू है बारह करोड़ की, तो अब कंपनी उस असेट के ऊपर क्या क्रिएट करेगी, चार्ज क्रिएट करेगी, मतलब सिक्योरिटी क्रिएट करेगी in the favour of bank. इसका मतलब अगर आप पेमेंट नहीं कर पाए तो उस केस में बैंक क्या करेगी, मतलब लोन का पेमेंट आपने नहीं किया तो बैंक क्या काम करेगी, बैंक इस बिल्डिंग को बेच देगी, बैंक इस बिल्डिंग को सेल करके अपने लोन की रिकवरी कर लेगी। तो बैंक सिक्योर्ड है ना यहाँ पे कि अच्छा अगर आप पैसा नहीं भी दे पाते हो तो हमारे पास असेट है। तो अगर हम लोन के बदले में सिक्योरिटी देते हैं किसको, क्रेडिटर को, तो उसे हम क्या कहते हैं, सिक्योर्ड लोन। सेम है डिबेंचर के केस में, डिबेंचर दिए, डिबेंचर के बदले में क्या दी, सिक्योरिटी, कि भाई अगर हम डिबेंचर होल्डर्स को पैसा नहीं पे कर पाते हैं, मतलब कंपनी उनको पेमेंट नहीं कर पाती है, तो कंपनी के असेट्स के ऊपर क्या क्रिएटेड है, चार्ज। चार्ज तो आपने पढ़ा ही है इंटर में, सिक्योरिटी क्रिएट करना। सो, वो उस केस में क्या बोला, अगर लोन की रिकवरी नहीं होती है तो फिर हम यहाँ पे क्या काम करेंगे, तो हम वो सिक्योरिटी को सेल कर देंगे, और सेल करके हम लोग क्या काम करेंगे, सेल करके लोन की रिकवरी कर लेंगे। सो, इससे हमें यहाँ पे क्या दिख रहा है कि अब जो सैलमन था, सैलमन यहाँ पे ओनर तो है ही, ओनर होने के साथ साथ सैलमन और क्या है, सिक्योर्ड क्रेडिटर भी है कंपनी का, क्योंकि उसके पास शेयर्स तो होंगे ही कंपनी के ऑब्वियसली, क्योंकि ओनर बना था वो ऊपर। इसके अलावा उसके पास कंपनी के क्या है, सिक्योर्ड डिबेंचर्स भी है, ठीक है। सो ये यहाँ तक हमने बात करी। चलो अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, मतलब कंटिन्यूएशन ही कर रहे हैं हम इस केस का। तो अब तक तो ठीक है, कंपनी अच्छी खासी चल रही है, अब अचानक से कंपनी के ऊपर आ गई क्राइसिस, कंपनी हो जाती है इंसॉल्वेंट। कंपनी क्या हो गई, इंसॉल्वेंट, मतलब कंपनी के पास में पैसा नहीं है, असेट नहीं है लाइबिलिटी का पेमेंट करने के लिए। इंसॉल्वेंट क्या होता है, कंपनी के पास लाइबिलिटीज का पेमेंट करने के लिए बिल्कुल भी पैसा नहीं है, तो कंपनी इंसॉल्वेंट हो गई, ठीक है। और अगर आप इंसॉल्वेंसी से बाहर नहीं निकल पाते हो तो आपका क्या होता है, लिक्विडेशन। लिक्विडेशन मतलब कंपनी बंद होगी अब, अब तो मतलब इंसॉल्वेंट हो गए ना, नहीं आपके पास पैसा, अब बंद करो, बंद करो तो फिर हम क्या करेंगे, कंपनी के जितने भी बचे कुछ असेट्स हैं हम उनको क्या करते हैं, सेल करते हैं, और असेट्स को सेल करके जो भी मनी आता है वो मनी से हम क्या करते हैं, लाइबिलिटीज का पेमेंट करते हैं। उस मनी से हम लोग क्या करते हैं, लायबिलिटीज का पेमेंट करते हैं, करेक्ट। तो अब सेम ही चीज हुई सैलमन की कंपनी के साथ में भी, कंपनी लिक्विडेशन में पहुंच गई। अब हमें कंपनी के असेट्स को बेचना है और हमें कंपनी की जो भी लायबिलिटीज है उसका पेमेंट करना है। अब एक चीज सुनो, ऑब्वियस सी बात है ना, कंपनी इंसॉल्वेंट हो रही है तो कंपनी के पास असेट्स कम होंगे। अब जब कंपनी के पास असेट्स कम हैं तो क्या वो अपनी सारी लायबिलिटीज का पेमेंट कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। जैसे मान लो असेट है उसके पास दस लाख के, लायबिलिटीज है पंद्रह लाख की, तो सबका तो वो पेमेंट नहीं कर पाएगी ना, कुछ कुछ लायबिलिटीज बची जाएंगी। तो हर पर्सन ये बोलेगा ना जो लायबिलिटीज में आ रहा है, वो हर बंदा क्या बोलेगा, पहले पेमेंट मुझे करो क्योंकि हमारे पास पैसा कम है, अगर मुझे पेमेंट पहले नहीं करोगे, मैं एंड में रह गया, मुझे तो कुछ मिलेगा ही नहीं। और हम क्या मेंबर के घर से जाके रिकवरी कर सकते हैं? पॉसिबल नहीं है, because limited liability है ना कंपनी में। तो इसीलिए हर जो क्रेडिटर है वो क्या बोलेगा, मुझे प्रायोरिटी दो, मुझे पेमेंट पहले करो because पैसा कम है। तो अब ऐसे तो हर बंदा लड़ाई करेगा कि पहले मुझे पैसा दो, पहले मुझे दो, तो हम हर किसी को तो फर्स्ट पर नहीं रख सकते हैं। तो इसीलिए क्या बोला यहाँ पे, लॉ में लिखा हुआ है, लॉ में लिखा हुआ है कि पहले पैसा किसको मिला, उसके बाद किसको मिलेगा, उसके बाद किसको मिलेगा। मतलब लॉ में सीक्वेंस गिवन है, प्रायोरिटी गिवन है कि पहले इसको, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको। हम ये पढ़ेंगे, आगे आएगा, पर अभी के लिए हमें पूरा सीक्वेंस जानने की जरूरत नहीं है। अभी के लिए हमें बस ये जानना है दो लोगों के बारे में कि जो आपका सीक्वेंस होगा पेमेंट का, प्रायोरिटी, उसमें दो लोग होंगे। एक तो कौन से होंगे, सिक्योर्ड क्रेडिटर, और एक कौन से होंगे, अनसिक्योर्ड क्रेडिटर। अब ये दो लोग हैं, इसमें से अगर हम बात करें तो हम प्रायोरिटी किसको देंगे सीक्वेंस में। तो देखो यहाँ पे क्या बोला है, अगर हम इसमें से बात करें तो हम लोग जो प्रायोरिटी देते हैं, मतलब जो लॉ ने प्रायोरिटी दी है ऑब्वियसली, वो किसको दे रखी है, सिक्योर्ड को। आपको हमने सिक्योर्ड बनाया है, मतलब आपको हम प्रायोरिटाइज कर रहे हैं कि आपको लोन का पैसा पहले मिलेगा as compare to unsecured creditors, ठीक है, लॉ में लिखा हुआ है। अब एक बात बताओ, सैलेमन कौन था? सैलेमन कौन था अपना? सैलेमन था सिक्योर्ड क्रेडिटर, तो उसको पैसा पहले मिलना चाहिए, किससे? अनसिक्योर्ड से। अब अनसिक्योर्ड वालों का हो गया भेजा खराब कि यार ऐसे कैसे पॉसिबल है भाई, हम अनसिक्योर्ड वाले हैं, हम बाहर वाले हैं, तुम्हारी कंपनी लॉस में डूब रही है, क्योंकि उनको क्या लगता है सैलेमन ओनर है। अब जब सैलेमन ओनर है, उसकी कंपनी लॉस में डूब रही है, तो पहले वो पैसा कैसे ले सकता है? पहले तो पैसा किसको पेमेंट करो, पहले पैसा बाहर वाले को पेमेंट करो, कंपनी तो तुम्हारी है ना, लॉस होगा तो तुम झेलो, बाहर वाले लॉस क्यों झेले भाई? तो अनसिक्योर्ड वाले यहाँ पे अड़े हुए हैं। क्या अड़े हुए हैं? पहले प्रायोरिटी किससे मिलेगी, पहले प्रायोरिटी हमें मिलेगी, मतलब पहले पैसा सैलेमन को नहीं मिलना चाहिए, उसकी कंपनी है, उसका ही लॉस है, हम क्यों झेले, बाहर वाले हैं, बाहर वालों को पहले पैसा लाओ। तो ऐसे करके लड़ाई हो गई, कलेश हो गया। अब कोर्ट तक पहुंच गए, तो सैलमन भी कोर्ट में जाके क्या बोला, कोर्ट में जाके वो ये बोला भाई कि मुझे पहले पैसा मिलना चाहिए क्योंकि मैं ओनर हूं तो क्या हो गया, अभी तो मैं क्या हूं यहाँ पे, सिक्योर्ड क्रेडिटर, ठीक है। तो कोर्ट में जाके फाइनली जो डिसीजन आया वो क्या आया, देखो ऑब्वियस ही बात है यहाँ पे कि ठीक है हम मान लेते हैं कि जो सैलमन है वो कौन सा है, सिक्योर्ड क्रेडिटर है। अब यहाँ पे ये भी हम मान लेते हैं कि जो सैलमन है वो ओनर भी है, लेकिन यहाँ पे जो कंसेप्ट एप्लीकेबल होगा वो किसकी बात मानी जाएगी, अनसिक्योर्ड की बात तो नहीं मानी जाएगी। उसका रीजन देखो, जो डिसीजन आया, डिसीजन क्या आया कि जो आपका कंपनी की हम बात करें, कंपनी क्या है, एक सेपरेट लीगल एंटिटी, तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है उसका ओनर कौन है, उसका ओनर कौन है। असेट भी किसके हैं, कंपनी के, और लाइबिलिटीज भी किसकी है, कंपनी। तो जो लाइबिलिटी है कंपनी की, लाइबिलिटी में किसका नाम आ रहा है, सैलमन का। वो लाइबिलिटी सैलमन की खुद की थोड़ी है, वो तो कंपनी की लाइबिलिटी है। कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ता उसमें किसका नाम आ रहा है, वो बंदा ओनर है कोई और है, because वो अलग है, कंपनी एकदम अलग है और ओनर एकदम अलग है, ठीक है। सो लाइबिलिटी तो कंपनी की है ना, तो हम सैलमन के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों सोचे कि उसी की कंपनी है, कंपनी अलग है। तो इसीलिए यहाँ पे क्या बोला, company being a separate legal entity, हम क्या करेंगे यहाँ पे ओनर को अलग मानेंगे और किसको अलग मानेंगे, कंपनी को अलग मानेंगे। तो हम कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच के पेमेंट कर रहे हैं, ना कि सैलमन के पॉइंट ऑफ व्यू से कि तुम खुद ही तो ओनर हो, तुम खुद को पहले पैसा कैसे दोगे। यहाँ पे सोल प्रोप्राइटरशिप नहीं है, यहाँ पे क्या है, कंपनी। तो इस केस में क्या बोला, क्योंकि कंपनी अलग है, कंपनी की लाइबिलिटी है। अब लाइबिलिटी में सैलमन आ रहा है या कोई और आ रहा है, हमें क्या फर्क पड़ता है, हम तो सीक्वेंस के अकॉर्डिंग पेमेंट करेंगे। तो पहले जो प्रायोरिटी मिलेगी वो प्रायोरिटी ऑब्वियसली किसको मिलेगी, सिक्योर्ड को ही मिलेगी। अब सिक्योर्ड में सैलमन है, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, बट लॉ के अकॉर्डिंग प्रायोरिटी पहले सैलमन को मतलब सिक्योर्ड वालों को मिलेगी और बाद में किसको मिलेगी, अनसिक्योर्ड, ठीक है, क्योंकि company is a separate legal entity और हमें कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से पेमेंट करना है। कोई भी आ रहा है सामने, ओनर है, पड़ोसी है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हम तो कंपनी का पॉइंट ऑफ व्यू सोच के पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है। सो इस केस में क्या बोला, इस केस से हमें ये समझ में आता है ओनर अलग माना जाएगा, वेयर एज जो कंपनी है वो एकदम अलग मानी जाएगी, ठीक है। ये अपना यहाँ पे केस लॉ होता है कंप्लीट। एंड जो अपना फर्स्ट फीचर है बेसिकली कौन सा, सेपरेट लीगल एंटिटी, वो भी अपना होता है यहाँ पे कंप्लीट, ठीक है। इसके आगे के जो भी फीचर्स हैं लिमिटेड लायबिलिटी ऑनवर्ड्स, वो अपन कल की क्लास में करते हैं कंटिन्यू। आज आप ये नोट कर लेना, ठीक है।
एक तो आपको ये वाला पेज नोट कर लेना है और इसके बाद में जो आपका ये सेकंड पेज रहेगा ये आपको नोट कर लेना है। तो ये आप ये नोट कर लेना घर पे। सेकंड वाले फीचर से हम लोग कल स्टार्ट करते हैं। Thank you everyone.